हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे फ्रेंड्स फाइनली आप लोगों का यहाँ पर एक लेटर जारी हुआ डीजीटी का, जिसमें आप लोगों का बताया गया है कि आप लोगों का आईटीआई का एग्ज़ाम कब होगा और आप लोगों का एग्ज़ाम किस प्रकार लिया जाएगा, उसमें आप लोगों को बताया गया है। और आपको परीक्षा के दौरान कौन-कौन सी सावधानी आपको अपनानी है और आपको परीक्षा के साथ क्या-क्या चीज़ें आपको लेकर जाना है, फाइनली उसमें आपको बताया गया है। तो फाइनली मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से भी आपको बताऊँगा। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो को कंप्लीट और ध्यान से देखना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। और फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे फटाफट एक लाइक करिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे फटाफट सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे रेड कलर का बटन दिखा सब्सक्राइब वाला, आप लोग उसे दबा घंटी वाले आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है। और फ्रेंड्स आप तक आईटीआई जुड़ी सभी जानकारी से पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो फ्रेंड्स आइए टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का नोटिस में दिया गया है, फाइनली आप लोग यहाँ पर देख पा रहे परीक्षा में नियमों का करना होगा पालन। यानी फ्रेंड्स आप लोगों का जो आईटीआई का सीबीटी एग्जाम है उसको आप लोगों को यहाँ पर कुछ नियम को फॉलो करना है, इसके बाद ही आप लोगों का एग्जाम ले आ जाएगा। जो कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं आईटीआई में ऑनलाइन परीक्षा देने वाले छात्रों को निर्धारित समय से पहले पहुँचना होगा। यानी फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का आईटीआई का परीक्षा केंद्र बना हुआ है, वहाँ पर अपने संस्थान पर आपको आधे घंटे एग्जाम से पहले आपको पहुँचना होगा। यानी आप लोगों का समय अगर 10 बजे से आप लोगों का एग्जाम स्टार्ट होता है तो आपको वहाँ पर आधे घंटे पहले आपको पहुँच जाना होगा। इसके बाद यहाँ पर दिया गया इसी के साथ साथ छात्रों को मोबाइल लाने पर पाबंदी रहेगी। यानी जहाँ पर आपको एग्ज़ाम देने जाना है आपको एग्ज़ाम टाइम में अपने पास मोबाइल नहीं ले जाना है, ठीक है। इसके बाद दिया गया परीक्षा कक्ष में किसी भी अभिभावक या शिक्षक को अनुमति नहीं होगी। यहाँ पर आप लोगों का दिया गया है कि परीक्षा कक्ष में किसी भी अभिभावक या शिक्षक को अनुमति नहीं होगी। यहाँ पर आप लोगों का दिया गया है कि अगर आपके शिक्षक आपके साथ जाते हैं परीक्षा में तो वहाँ पे उनको अनुमति नहीं दी जाएगी। वहाँ पे ओनली वन परीक्षा केंद्र पर जो शिक्षक रहते हैं वही रहेंगे, यानी आपके एग्जामिनर वहाँ पे मौजूद रहेंगे। इसके बाद दिया गया परीक्षा प्रवेश पत्र प्रतिदिन साथ लाना होगा। यहाँ पर आपको अपना जो एडमिट कार्ड जिसे आप लोग हॉल टिकट प्रवेश पत्र बोलते हैं उसे आपको अपने साथ लेकर जाना होगा। और परीक्षा से पूर्व ही अधीक्षक तय करेंगे कि तय विषय की परीक्षा ली जाएगी। यहाँ पर आप लोगों का दिया गया इसी के साथ कोविड नाइन्टीन के नियमों को पूरी तरह से पालन किया जाएगा। आपको कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हुए ही आपको एग्जाम देना है, आपको कोविड नाइन्टीन को भूलना नहीं है। यहाँ पर उसका नियम का पालन आपको करना है, जिसके तहत समय समय पर सैनिटाइजर का छिड़काव किया जाएगा। संस्थान में प्रवेश करने से पहले छात्रों के हाथों को सैनिटाइज किया जाएगा। यानी फ्रेंड्स आपको अपने साथ भी एक फेस मास्क और हैंड सैनिटाइजर आपको लेकर जाना है।
और वहाँ पे आप लोगों का जहाँ पे आपका परीक्षा केंद्र है वहाँ पर सैनिटाइजर का छिड़काव भी किया जाएगा और आपको संस्थान में प्रवेश करने से पहले छात्रों के हाथों को सैनिटाइज करके ही आपको रूम में भेजा जाएगा। इसके बाद दिया गया है वही बिना मास्क किसी भी छात्र को प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। और इसके बाद दिया गया है ITI में इस पर इस बार होने वाली ऑनलाइन परीक्षा का बोझ भी पूरी तरह से विद्यार्थियों पर पड़ने जा रही है। विभाग द्वारा ऑनलाइन परीक्षा के नाम पर प्रति विद्यार्थी से तीन सौ छिहत्तर रुपये जमा करवाने के आदेश दिए गए हैं। परीक्षा फीस ऑनलाइन जमा करवाने उपरांत ही विद्यार्थियों का ऑनलाइन रोल नंबर मिलेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आप लोगों का बताया जा रहा है कि आप लोगों का एक सीबीटी का पोर्टल बना हुआ है जिसमें आप लोगों को वहाँ पे तीन सौ छिहत्तर रुपये आपको वहाँ पर फ़ी पे करना पड़ेगा। इसके बाद ही आप लोगों का एक रोल नंबर मिलेगा जिसमें आप लोग जब सीबीटी का एग्ज़ाम देंगे तो उस कंप्यूटर में आपको उस रोल रोल नंबर को वहाँ पे सबमिट करके ही आपको लॉगिन करना पड़ेगा। इसके बाद ही आप लोगों का एग्ज़ाम देना स्टार्ट किया जाएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं आप लोगों का कुछ पॉइंट यहाँ पर भी दिया गया है जो कि ITI ऑनलाइन एग्ज़ाम 2020 के बारे में आप लोगों का बताया गया है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का जितने भी छात्रों का ITI first year, ITI second year का एग्ज़ाम है, उनका एग्ज़ाम यहाँ पर ऑनलाइन सीबीटी के माध्यम से उनका एग्ज़ाम होना है। जबकि जिनका सेमेस्टर और बैक परीक्षा का एग्ज़ाम है उनको ये सब प्रोसेस नहीं करना है, ठीक है। उनका एग्ज़ाम ऑनलाइन नहीं लिया जाएगा, इनका एग्ज़ाम ऑफलाइन माध्यम से यानी इनका exam O M R sheet के माध्यम से इनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। बाकी आप लोग यहाँ पर देख पा रहे दिया गया है ITI की ऑनलाइन परीक्षा कराने के लिए भारत सरकार ने वेबसाइट तैयार कर लिया है, यानी आपका सीबीटी का पोर्टल भी बन चुका है। अभी तक प्राप्त जानकारी के अनुसार निम्मी पोर्टल पर परीक्षा शुल्क भी कुछ ट्रेडों की जमा होने शुरू हो गई है। जैसा कि फ्रेंड्स मैंने आपको वीडियो में बताया कि फ्रेंड्स आप लोगों को तीन सौ छिहत्तर रुपये फ़ी पे करना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पर आप लोगों का जो ऑनलाइन परीक्षा कराने का भारत सरकार का वेबसाइट है वो तैयार कर लिया गया है, लेकिन अभी आप लोगों का निम्मी पोर्टल पर आप लोगों का शुल्क जमा किया जा रहा है। जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों को लग रहा होगा कि आपका तीन शिफ्ट के माध्यम से एग्जाम हुआ है, बट आप लोगों का अभी तक एग्जाम नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स अभी तक मैं आप लोगों को बता दूँ कि मेरे पास जो प्राप्त जानकारी है उससे अभी तक आप लोगों का जो भी तीन शिफ्ट में आप लोगों का एग्जाम हुआ है उसमें आप लोगों का अभी तक एक ईयर का ही एग्जाम हुआ है, आपका दो ईयर का जिनका एग्जाम है अभी तक नहीं हुआ है, ठीक है। और फ्रेंड्स आप लोगों का एग्ज़ाम के बारे में यहाँ पर भी दिया गया है, जो कि आपका जो परीक्षा होगा वो सीबीटी का सेल्फ सेंटर कराने की तैयारी में है बोर्ड, और आपका परीक्षा के दौरान सीसीटीवी से होगी रिकॉर्डिंग। यानी फ्रेंड्स जब आप लोग कंप्यूटर पे अपना एग्ज़ाम दे रहे होंगे तो आप लोगों का वहाँ पे सीसीटीवी कैमरा भी लगा होगा जिसमें आप क्या कर रहे हैं वो रिकॉर्ड होता रहेगा। और इसके बाद दिया गया सभी विषयों का पेपर एक ही दिन होने की संभावना, यानी फ्रेंड्स आप लोगों का जो सीबीटी का एग्जाम होगा उसका पेपर आप लोगों का एक ही दिन में करा दिया जाएगा। यानी आपका theory plus workshop calculation and science का जो आपका एग्जाम है वो आपका एक साथ ही करा दिया जाएगा।
इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं इंजीनियरिंग ट्रेड की परीक्षाएं तीन घंटे तक चलेगी। यानी फ्रेंड्स आप लोगों का जो सीबीटी का एग्जाम है थ्योरी और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का उसका एग्ज़ाम आप लोगों का तीन घंटे तक चलेगा। इसके बाद आप लोगों का जो परीक्षा का पेपर रहेगा, ये फ्रेंड्स जानने वाली बहुत ही बड़ी बात है कि आप लोगों का एग्ज़ाम पेपर जो है वो हिंदी में आएगा या अंग्रेजी में आएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं दिया गया परीक्षा हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में होगी। इससे फ्रेंड्स अगर आप लोगों को हिंदी आती है तो आप लोग हिंदी में एग्ज़ाम दे सकते हैं, या फिर आपको अंग्रेजी आती है तो आप लोग अंग्रेजी में एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों का एग्ज़ाम पेपर जो है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में आप लोगों का आएगा। इसके बाद आप लोगों का यहाँ पर दिया गया है ITI online exam 2020 new date sheet will be available in January 2021। यानी फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ पर बताया जा रहा है कि आप लोगों का जो ऑनलाइन एग्ज़ाम का schedule है वो आपका जनवरी के लास्ट वीक तक आप लोगों का यहाँ पर डेट शीट जारी होने की बात चल रही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों को जाना है कि फ्रेंड्स आपको परीक्षा में इन सब नियमों का पालन करना होगा, यानी आपको कोविड नाइन्टीन को देखते हुए ही आपको एग्ज़ाम देना है। आपको अपने साथ फेस मास्क और हैंड सैनिटाइज़र आपको लेकर जाना नहीं भूलना है। और इसके बाद आप लोगों को जो एग्ज़ाम आप लोगों का होगा वो सेल्फ सेंटर कराने की यहाँ पर बात चल रही है। और आप लोगों को कुछ पढ़ के भी जाना है, क्योंकि आप लोगों का सीसीटीवी के कैमरे के साथ आप लोगों का एग्ज़ाम होगा। और आप लोगों का जो एग्ज़ाम होगा वो theory, workshop, calculation and science का दोनों एक साथ ही लिया जाएगा। और आप लोगों का एग्ज़ाम तीन घंटे तक चलेगा, जो कि आपका हिंदी और अंग्रेजी भाषा में दोनों में ही आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। जो आपको सुविधा पड़े उसका एग्ज़ाम आप लोग दे सकते हैं, चाहे आप लोग हिंदी में दे चाहे इंग्लिश में दे, आप लोगों का कापी चेक होगा सभी लोगों का, ठीक है।